Hello traders, welcome to my channel. My name is Abhay Patil, back with the new understanding market behavior video. आज का अंडरस्टैंडिंग Market Behavior equally उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना बाकी के अंडरस्टैंडिंग Market Behavior videos होते हैं, because यहाँ पे आज हमें साइकोलॉजी ट्रेन करने को मिल रही है। कैसे? अ, देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल आज मैंने जब मार्केट क्लोज हुआ, मतलब मार्केट बंद हुआ, मैंने जस्ट मैसेजेस देखे, बहुत लोगों के मैसेज आए, सर मैंने आज अकाउंट ज़ीरो कर दिया, अकाउंट ज़ीरो कर दिया, या फिर मैंने अकाउंट अपना वाइप कर दिया, या फिर मैं लाइव आने के पहले ही सुबह के सेशन में बहुत सारे ट्रेड लेकर उधर ही अकाउंट को 50% उड़ा दिया था। तो मैंने बहुत लोगों को देख पूछा कि फिर आपके ऑर्डर बुक बताओ। ऑर्डर बुक्स देखे, 50 ऑर्डर्स प्लेस्ड, 60 ऑर्डर प्लेस्ड, कोई 20 30 क्वांटिटी, 20,000 का अकाउंट है, 4-4 लॉट, 3-3 लॉट, 5-5 लॉट। तो आप जस्ट इमेजिन करो, अगर आप बोलते हो कि एक ट्रेड में 500-600 का एसएल लगता है, ठीक है, प्लस ब्रोकरेज ऐड कर लो, ठीक है, चलो 600 नहीं, अपने अगर ट्रेड करते हो 400 रुपये का प्लस 100 रुपये का ब्रोकरेज ऐड कर लो। तो आप बोलो कि सर 100 का ब्रोकरेज नहीं होता, 40 का ब्रोकरेज होता है, प्लस टैक्सेस चार्जेस उस पर 40-50 लगते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपकी क्वांटिटी कितनी है, ठीक है। सो हम एक राउंड नंबर 100 पकड़ते हैं, तो 500 रुपीज़ का आपका एक पर लॉट एक एसएल माना जाता है। और आप अगर आपका अकाउंट 20,000 का है, ठीक है, 20,000 का है, और आप अगर ट्रेड लेते हो 4-4 5-5 लॉट से, अब क्योंकि 30 रुपये का प्रीमियम रहता है तो आप कितने भी लॉट ले सकते हो, 30 इंटू चालीस करोगे तो समथिंग 1200 होगा। तो अब 20,000 में 10 लॉट, 12 लॉट, 15 लॉट, ऐसे काइंड ऑफ लोग अमाउंट क्वांटिटीज़ ले रहे हैं। और फिर उसमें जैसे ही एक एसएल हिट होता है, आप 500 इंटू 10 करो, 5000 का लॉस, ठीक है, 6000 का लॉस एक ट्रेड में। नो डाउट आपको जब प्रॉफिट होगा तो इतना ही होगा यार। बट मुझे एक बात बताओ, क्या आपको आज टी ट्वेंटी गेम खेलना है? क्या आपको टी ट्वेंटी गेम खेलना है कि आज छक्का मारा, या मुझे आप बताइए पाँच छः हज़ार एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार आएंगे, 20,000 का 40,000 होगा। बट सेम इससे अगर आप 40,000 को भी सेम अप्रोच से जाओगे, उसी दिन अकाउंट आपका ज़ीरो भी हो जाएगा। Because देखो, अगर आप मान लो, मैं कसिनो का आपको एक एग्जांपल बताता हूँ, एक फ्रेंड के साथ हुआ था, तो वो ऐसा था कि उसने, उसका ऐसा प्लान था कि उसको अपने पैसे डबल करने, ठीक है, मतलब उसको अपने पैसे डबल करने, तो उसने चिप लिए एक्स वाई जेड अमाउंट के समथिंग 50,000 के उसने चिप्स लिए थे। तो उसने 50,000 के, आ, हम जब गोवा गए थे, 50,000 के उसने 1 लाख कर दिया। उसका यही था कि डबल करने और फिर एक सर्टेन अमाउंट बाद निकलना है, अगर लग रहा पूरा पैसा लेकर जाऊंगा। एक के बाद 1 लाख लगाए उसने, 1 लाख के 2 लाख लग कर दिए, 2 लाख लगाए, 2 के 4 कर दिए, पांचवा बेट लगाए 4 लाख पे। उसका प्लान था कि एटलीस्ट 12 लाख के आसपास या इस 4 के 8 हो जाए तो निकल जाऊंगा। आखिरी बेट खेल, खेल रहा था वो, 4 के 8 करके निकलने का प्लान था। 4 लाख लगाए उसने, ज़ीरो हो गया, निकल गया, 50,000 चले गए। तो देखो 50,000 से वो 4 लाख तक आ गया, ठीक है।
और चार, ये ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये नंबर चार लाख इंपॉर्टेंट नहीं है बिकॉज आपको इसकी वैल्यू नहीं होगी क्योंकि ये बहुत ईजीली आए। वैल्यू उस पैसों की होती है जो मेहनत से आते हैं और वो लॉन्ग टर्म टिकते हैं। कभी भी याद रखो, कोई भी आप देखो सट्टा खे, खेलता है या फिर गैम्बलिंग करता है, बैटिंग करता है, उसको इंस्टेंट मनी आता है। बट अगर आप देखोगे हमेशा उनका एंड कहाँ गया है या हमेशा उनकी जर्नी कहाँ पे एंड हुई है, तो हमेशा आपको कुछ ना कुछ निगेटिव 99% टाइम्स आपको उनकी जर्नी जो है, जो एंड हुई है, हमेशा निगेटिव हुई है। और राइट, आप कोई भी एग्जांपल देख लो, आपके आजू बाजू से कोई भी, अरे इसने सट्टा खेला, इसका ये बिक गया, वो बिक गया, बट अगर वो ज़मीन बिकने तक पहुंचा है, अगर वो ज़मीन बिकने के लेवल तक आए, उसका मतलब उसने इनिशियली उतने प्रॉफिट्स किए उस गैम्बलिंग से, तब उसका वो वैल्यू इतने बड़े बेट्स वो डालना शुरू किया, तब जाके उसकी ज़मीन उतने वैल्यू के उसका कर्जा हो गया और तब जाके उसने ज़मीन बेची। अगर वो इनिशियल स्टार्ट भी उसने स्मॉल अमाउंट से किया था। अब वही आप कंपेयर करो किसी गवर्नमेंट जॉब वाले से या गवर, किसी आ, कोई भी जो जॉब करता है, कोई मेहनत का काम करता है, आपके स्कूल का एम्प्लॉय ये हो वो हो, तो कॉन्स्टेंटली पर मंथ, भले ठीक है कुछ लोगों का अमाउंट कम होता है, बट कॉन्स्टेंटली पर मंथ कुछ ना कुछ अमाउंट निकलता है और लाइफ टाइम वो अमाउंट रहता है। और उनके पास देखो कि दो दो तीन तीन फ्लैट्स इन्वेस्टेड, यहाँ इन्वेस्ट वहाँ इन्वेस्ट, यहाँ ज़मीन वहाँ ज़मीन। तो एक अप्रोच देखो उनका, स्लो एंड स्टडी ग्रोथ का अप्रोच होता है, लॉन्ग टर्म अप्रोच होता है उनका। वो रियल विनर्स है, वो टेस्ट मैच प्लेयर्स है, ये टी ट्वेंटी प्लेयर्स है जो आजकल चमकेंगे परसों गायब। तो आपको ये डिसाइड करो मार्केट में स्टेप हो रहे हो, टी ट्वेंटी प्लेयर बनना है या टेस्ट प्लेयर बनना है, वो डिसाइड करो। क्या आपको यहाँ पे लंबा गेम खेलना है दस साल बीस साल, या आना है और कल परसों अगले एक्सपायरी, ये ट्यूसडे वाली एक्सपायरी नहीं तो थर्सडे वाली एक्सपायरी, या फिर नेक्स्ट वीक तुरंत दूसरी एक्सपायरी आएगी, फिर ट्यूसडे थर्सडे की एक्सपायरी, आपको कोई ना कोई एक्सपायरी में डबल ट्रिपल कर लोगे, अगले एक्सपायरी में गेम खत्म। ठीक है, अगले एक्सपायरी में पूरा कैपिटल जीरो। देखो एक्सपायरी में बहुत पैसा बनता है, वॉलेटाइल रहता है, बट वहाँ पे स्ट्राइक प्राइस जीरो होते हैं। हम भी एक्सपायरी में ट्रेड लेते हैं, एक स्टॉप लॉस लगाते हैं, एक टारगेट लगाते हैं। और मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि अगर आप ट्रेड ले रहे भी हो उस बेसिस पे, तो जो भी आपका अगर twenty thousand, thirty thousand, forty thousand, fifty thousand का भी कैपिटल है, तो आप एक ही लॉट से करो, दो ही लॉट से करो, क्योंकि एक दो लॉट से देखो पैसों के पीछे नहीं भागना है। पहले ये सर्टन करना है कि मैं यहाँ पे टिक टिकने वाला हूँ, लॉन्ग टर्म में रहने वाला हूँ यहाँ पे, फिर पैसों के पीछे भागो। आप क्या करते हो मार्केट में आते सी लर्निंग स्टेज में मार्केट का अंदाज़ा नहीं होता। ये जो अब मैं एक्सपीरियंस से बैठा हूँ, मैं आज बोल सकता हूँ आज मार्केट बस देखने वाला मार्केट है, आज यहाँ पे एग्रेसिव नहीं जाना, या फिर आज के मार्केट में हमें बहुत वॉलेटिलिटी मिल सकती है, एसएल हंटिंग मिल सकती है, आज क्वांटिटी एकदम कम रहना। बट ये आपके पास ये जज नहीं कर पाओगे, क्यों? क्योंकि आपके पास उतना एक्सपीरियंस ही नहीं ये जानने के लिए कि एक ट्रेंडिंग मार्केट के बाद कैसा मार्केट आता है। अब यहाँ पे मैंने कैसे गेस कर दिया कि आज के मार्केट सबसे गंदा मार्केट जाने वाला है, क्योंकि ये एक पॉइंट कभी भी याद रखना, ये स्ट्रक्चर मैं सौ बार बोल चुका हूँ अभी आ, मेरे चैनल पे, हमेशा एक ट्रेंडिंग मार्केट आता है, फिर एक वॉलेटाइल मार्केट आता है, फिर एक साइडवेज मार्केट आता है। और अगर एक्सपायरी के एक या दो दिन पहले अगर मार्केट बहुत बड़ा ट्रेंड कर दे तभी एक्सपायरी ट्रेड मत करो, क्योंकि वो सबसे गंदी एक्सपायरी होती है। देखो मार्केट क्या करता है, मार्केट फेयर होता है। मार्केट एक ऑप्शन बायर का एक मार्केट होता है और एक ऑप्शन सेलर का मार्केट होता है, ठीक है। तो क्या होता है, मान लो अगर ऑप्शन सेलर का मार्केट आ गया एक्सपायरी के पहले, which means a sideways volatile anything, तो अगर फ्राइडे को साइडवेज, मंडे को साइडवेज आया तो ट्यूसडे को एक ऑप्शन बायर का मार्केट आता है, क्योंकि मार्केट मेकर्स मतलब या मार्केट जो है ऑप्शन बायर को फेवर करता है, ऑप्शन बायर को वो मार्केट ला के देता है। बट अगर फ्राइडे और मंडे को रैली करता हुआ मार्केट रहता है तो ट्यूसडे को ऑप्शन सेलर को बेनिफिट करता है। सेम आप लॉजिक वेनसडे को लगा सकते हो, वेनसडे को साइडवेज होता है या ऑप्शन बायर का मार्केट होता है तो एक्सपायरी ऑप्शन सेलर की जाती है। तो ये गेम आपको हमेशा याद रखना है। अब इसको कंपेयर करते हैं इससे, ठीक है। ये देखो 90 डिग्री रैली हुई, फिर थोड़ा वॉलेटाइल हुआ मार्केट काइंड ऑफ अगले दिन, क्योंकि एस पी एक्स जो है यूएस मार्केट वो कंटिन्यूसली रैली कर रहे हैं, तो यहाँ पे थोड़ा मार्केट साइडवेज हुआ, फिर कंसोलिडेट करके फिर एक अप मूव दिया। जैसे यहाँ पर भी I guess sellers को देखो कैसे ट्रैप किया, ये ब्रेकडाउन दिया, लोगों ने सेलर्स ने बी टी एस टी लेकर गए, उनका एस एल खा गया, तीन कैंडल्स बैक टू बैक बन गए। अब सबसे इंपॉर्टेंट था ये वाला जोन, ठीक है, ये वाला जो जोन देख रहे हो आप, यहाँ पे एक घंटा मार्केट इसी प्राइस पे जो है टिका था, इसी प्राइस पे जो मार्केट है वो सस्टेन कर रहा था। तो मेरा प्लान था कि मार्केट में भी यहीं से अप मूव कर दे, because ये जो रैली चल रही है उसको कंटिन्यू करे। अगर हमने, अगर आपने मेरा रिसेंट का वीडियो देखा है बायर सेलर्स का, how to identify strength and candles, strength in candles, strength and weakness in candles, उस हिसाब से देखो यहाँ पे रैली 90 डिग्री हो रही थी, बट जैसे ही uh, 90 डिग्री नहीं बट एक बहुत अच्छी स्ट्रेट रैली हो रही थी काइंड ऑफ, बट जैसे ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हुआ, अगर मार्केट यहीं से देखो, पहले जब ट्रेंड लाइन ब्रेक हुआ या ये रैली से, यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, शॉर्ट कवरिंग की, यहाँ पे स्ट्रेंथ थी, मार्केट ने यहाँ पे ब्रेक किया, क्या किया, शॉर्ट कवरिंग की। बट यहाँ पर मुझे क्या दिखा, जैसे ही मार्केट ने ट्रेंड लाइन ब्रेक की, मार्केट नीचे चला गया। मैं लाइव भी अगर आप देखोगे इस ब्रेकडाउन के बाद आया था, यानी साढ़े ग्यारह बजे मैं लाइव आया था। मैंने जैसे देखा ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई, ब्रेकडाउन दे दिया मार्केट ने और काफ़ी नीचे तक आया। और ये पॉइंट था जब मैं लाइव आया, जब मैंने इलेवन फोर्टी को लाइव आया, जब ये पिन बार बना। अब मेरा एक्सपेक्टेशन था मार्केट यहाँ से शॉर्ट कवरिंग देके ये टारगेट्स हिट करेगा और एग्रेसिवली बुलिश होना है। और मैं यहाँ पे लेवल्स बनाया था, या आप मेरे स्ट्रीम पर भी जाकर देखते हो इलेवन फोर्टी फाइव के आसपास, मैं आपको मेरी स्ट्रीम बताता हूँ कि मैंने यहाँ पे व्यू क्या दिया था कि हमें इलेवन फोर्टी फाइव के आसपास जो है कम्प्लीटली बुलिश होना है। और बार बार मैं लॉन्ग पोजीशन प्लान कर रहा था लेने की। ये देखो इस पॉइंट पे भी, इस पॉइंट पे अगर आप उस ड्यूरेशन की जाके स्ट्रीम चेक कर सकते हो, मेरा प्लान था बाइंग का। लेकिन जैसे ही हमने यहाँ पर भी देखो पिन बार बना, ये रेजिस्टेंस बना के वेट कर रहे थे हम बाइंग का, लेकिन फिर जैसे मैंने देखा ये कैंडल बनी, काइंड ऑफ डबल टॉप बना, डबल स्विंग बनी, तो मैं समझ गया आज का मार्केट ये because lots of indecision candles बन रहे, वीकनेस आना शुरू हो चुका है।
क्योंकि मार्केट कभी भी एक अपमूव के बाद डायरेक्ट वी शेप में नहीं गिरता। तो मार्केट क्या करता है, एक अपमूव के बाद या तो साइडवेज होता है या फिर रिवर्सल देता है, ठीक है, या तो लाइक काइंड ऑफ वॉलेटाइल, ये ट्रेंडिंग था, वॉलेटाइल साइडवेज ऐसा होता है, या फिर कंटिन्यू करता है ट्रेंड। तो यहाँ पे अच्छा मौका था इस कैंडल से कंटिन्यू करने का, या फिर इस कैंडल पे जो सस्टेन किया कंटिन्यू करने का मौका था, बट मार्केट ने दिखा दिया कि जो ट्रेंड है वो बेंड हो चुका है या चेंज हो चुका है काइंड ऑफ उस दिन के लिए। यहाँ पे देखो, बट सेलिंग जो है वो अभी भी वीक है, सेलिंग अभी भी वीक है, ट्राई हार्ड कर रहा है मार्केट, मतलब देखो नीचे गिर रहा है, फिर अप मूव आ रहा है, फिर धीरे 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 एक घंटा लगा नीचे आने को, फिर अप मूव आया, फिर धीरे धीरे नीचे आ रहा है, फिर अप मूव किया, फिर धीरे धीरे नीचे आ रहा है, फिर अप मूव किया। तो यहाँ पे वीकनेस जो है सारे कैंडल्स में इनडिसीजन है, तो ये कहीं ना कहीं बस प्रॉफिट थोड़ा बुक किया गया है, इसलिए मार्केट धीरे धीरे थोड़ा नीचे है, बट ये कोई सेलिंग रैली नहीं है। आप इसको पोल एंड फ्लैग की तरह भी कंसिडर कर सकते हो। अप मूव आया, यहाँ पे वीकनेस दिखाई, वो वीडियो देखना प्लीज़, वीडियो देखना। तो आपको पता है ऐसे टाइम पे क्या होता है, ये ट्रेंड लाइन बनती है, जैसे ही ट्रेंड चेंज होता है मार्केट जो है अपना जो ट्रेंड है वो चेंज कर देता है। तो इसलिए अगर आप मेरे सारे आज के ट्रेड्स देखोगे, मैं बुलिश प्लान कर रहा था, आप स्ट्रीम पे देखो सारे ट्रेड्स बुलिश प्लान, एक भी मैं बेरिश प्लान नहीं किया। और लोग, लोग क्या करते हैं, डायरेक्टली ब्लेम गेम खेलते हैं, यार इसके वजह से मेरा लॉस हुआ। और एक कोई बोलता है अरे यार आज तो मार्केट कितना बड़ा मूव किया, आपने एक भी ट्रेड नहीं दिया। मुझे बताओ भाई मार्केट ने कहाँ इतना बड़ा मूव किया, या ऐसा कौन सा यहाँ पे पोर्शन आपको दिख रहा है जहाँ पे आप एंटर करते हो और स्मूथली टारगेट दिखता है? बिकॉज हम यहाँ पे वन मिनट पे देख रहे हैं, वन मिनट पे अगर इतनी वॉलेटिलिटी है तो फिफ्टीन मिनट पे तो सारे इनडिसीजन कैंडल ही दिखेंगे नो डाउट। बस एक ये मूव आया जो लोगों ने, काफ़ी सारे लोगों ने कैप्चर किया आज का सुबह का, तब तो मैं लाइव भी नहीं था। बस ये जो हमारे स्टूडेंट्स है, रेगुलर व्यूअर्स है, इन्होंने ही कैप्चर किया बिकॉज उनको ये चीज़ समझी, यहाँ पे रैली हुई, यहाँ पे वीकनेस आई, जो कैंडल से देखो कैसे हुए, और फिर जब मार्केट ने ट्रेंड क्रॉस किया तब मार्केट ये टारगेट दिया। बस ये एक सबसे अच्छा ट्रेड बोल सकते थे आज पूरे दिन में जो बन सकता था ये पुट की तरफ। बाकी पूरे टाइम यहाँ पर देखो कितनी यहाँ पे वॉलेटिलिटी, हर रेड कैंडल के बाद green candle, red candle, up move down move, up move down move. फिर जो भी ब्रेकडाउन्स दे रहा था, यहाँ पे ब्रेकडाउन दे रहा था, पुट आ रहा था, फिर एसएल खा रहा था, या जो भी अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दे रहा था, अगर आप ऐसा कंसिडर करो अपसाइड ब्रेकआउट दे रहा था, ये हमने ये भी लॉन्ग ट्रेड लिया था, एक्सपेक्ट कर रहे थे ऊपर जाएगा मार्केट, फिर भी नहीं गया। यहाँ पे ब्रेकडाउन दे रहा था, फिर एसएल खा रहा था, फिर नीचे आ रहा था, लोग यहाँ पे और सोच रहे थे कि रिटेस्ट आप खरीदते हो, फिर एसएल खा रहा था, फिर फाइनल ये ब्रेकडाउन दिया जो बहुत बड़ी कैंडल बनी। और यहाँ पे भी मैंने स्ट्रीम पे बोला कि पुट की तरफ मत जाना, और मार्केट दोबारा यहाँ पे एसएल एंड करते रिवर्स कर गया। तो काइंड ऑफ यहाँ पे सी पी बायर्स किसी ने पैसा नहीं कमाया। आज कंप्लीट ऑप्शन सेलर्स का मार्केट था, जहाँ पे मार्केट खुला, ये मार्केट ओपनिंग प्राइस थी, उसी के आसपास मार्केट क्लोज हुआ। 18,350 का स्ट्रैडल बनाते 370 के आसपास क्लोज हुआ, तो वहाँ पे उनको पैसा था, या स्ट्रैंगल बनाते तो उनको पैसा था। ऑप्शन सेलर्स का मार्केट था।
अब सबसे इंपॉर्टेंट था थ्री पी एम। देखो थ्री पी एम का मैं आपको यहाँ पर एक क्लिप बताना चाहूँगा कि हमने थ्री पी एम कैसे प्लान किया और थ्री पी एम हमारा एक काइंड ऑफ सही गया, लेकिन उस पर लॉजिक क्या था मैं आपको बताता हूँ, ठीक है।
यस it कोई यूज़ नहीं कर लोग
तो यहाँ पे हम टाइम देखते हैं, थ्री पी एम जैसे नीचे कैंडल पे आता है तो हमने थ्री पी एम का प्लान किया था। मैं उसको उस पर लॉजिक समझाता हूँ। देखो थ्री फाइव है ना ये, यहाँ पर थ्री शुरू करते हैं, ठीक है। यहाँ पे टाइमर लगा फिफ्टी नाइन फिफ्टी सिक्स। अभी हमें थ्री पी एम पहले ही आ, लेना था, लेकिन थ्री पी एम के मतलब थ्री पी एम हमें कॉल की तरफ ही लेने वाला था मैं, क्योंकि अगेन यहाँ पे सेलिंग वीक दिख रही थी और आ, मुझे पता था कि थ्री पी एम में वॉल्यूम आता है और इन सब का एसएल हंट करके एक शॉर्ट कवरिंग मार्केट देगा। बट ये चीज़ टू फिफ्टी नाइन को ही होगी, टू फिफ्टी नाइन को ही मार्केट ने रैली कर दी। अब मैंने क्या किया सिंपली,
फिर भी यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, मान लो अगर
मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक है, ये रेजिस्टेंस है। अब हमें क्या करना है कि ये जैसे ही रेजिस्टेंस हिट होगा, यहाँ पे हो सकता है रिजेक्शन आए, पिन बार आए, हम पुट खरीदेंगे तो एटलीस्ट हमें यहाँ तक के टारगेट्स मिलेंगे। इसको हिट करके नीचे आएगा तो एटलीस्ट यहाँ तक एक क्विक, मतलब अगर एक दो लॉट भी लेते हो, पाँच दस का प्रीमियम पंद्रह रुपये बीस रुपये क्विक डेल्टा जो है बढ़ जाता है, बिकॉज यहाँ पे थीटा कुछ नहीं होता, डेल्टा या वेगा बढ़ने से एकदम स्पाइक बढ़ जाता है प्रीमियम के अंदर। तो इस तरीके से आप एक प्लान कर सकते हो with very minimal risk and quick execution, kind of scalp trade. तो यहाँ पर देखो अच्छे से सुनो कि मैंने यहाँ पर क्या बोला।
अगर पिन बार बनाता है, रिजेक्शन आता है, तो इसके नीचे पुट लेंगे, वरना ये छूट गया ट्रेड।
यहाँ पे मैंने बोला अगर इसके नीचे आता है तो ही पुट लेंगे, बिकॉज यहाँ पे मेरे को टाइम से लेना देना नहीं, मैं यहाँ पे अभी भी प्राइस एक्शन देख रहा हूँ। और यही चीज़ बोली कि अगर ये इसके नीचे आते हैं तो पुट लेंगे। और मैंने टारगेट भी बुक करने कहाँ बोला, जहाँ पे एक सपोर्ट लेवल थी। देखो सुनना,
ये पहले ही रैली करना शुरू कर गया था, तो
तीन बजे गया है, तीन बजे प्लेन उड़ने वाला है, काइंड ऑफ रिजेक्शन दिया यहाँ पर थोड़ा, ये ये पॉइंट देख सकते हो, काइंड ऑफ यहाँ पे थोड़ा पॉज लिया, तीन चार सेकंड पॉज लिया ये पॉइंट, ठीक है।
देखते हैं अब यहाँ से मैं भी
यहाँ पे भी फोर्टी फोर सेकंड में वापस एंट्री के आसपास गया और फिर जाके मार्केट ने एक बहुत बड़ी कैंडल बनाई जो बहुत अच्छा स्पाइक दी, एंड देन यहीं से ये जो सपोर्ट है वहीं पे थोड़ा सपोर्ट लेने लगा और काइंड ऑफ अगली कैंडल वहाँ पे आके क्लोज हो गई एंट्री के पास।
ए डब्ल्यू का भी एक फिक्स।
यहाँ पे फिर दोबारा वहीं गई और बाद में यहाँ इससे सपोर्ट लेके घूमते घूमते मार्केट उधर रोलर कोस्टर या साइडवेज बन गया, ठीक है। होप आपको सारे चीज़ें, सारे लॉजिक समझे होंगे और इससे आपकी कहीं ना कहीं थोड़ी साइकोलॉजी में हेल्प हुई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक करना। एंड ऑल्सो हमने एक न्यू कोर्स लॉन्च किया है, बहुत सस्ता है, four double nine rupees price है। इसमें आप बड़े मूव्स कैसे कैप्चर कर सकते हो उस पर पूरा डिटेल में सारे मार्केट, सारे टाइम फ्रेम और कभी भी आप उसे ले सकते हो। बस एक ऐसे ही इस वीडियो, इस कोर्स के अंदर ऐसी चीज़ बताई गई है कि एक ऐसे लेवल्स कहाँ कहाँ होते हैं जहाँ पे इंस्टीट्यूशंस आके बाय करते हैं, वो सब एक्सप्लेन किया इन दिस कोर्स. तो इसका जो लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में होगा, डू चेक इट आउट. एक मूवी के टिकट जितना है, अगर आपको वैल्यूएबल लगता है तो ले सकते हो और इसके अंदर आपको एक सरप्राइज मिलने वाला है, तो do check it out. And also thank you so much for watching, see you tomorrow.